हाथ दिख रहा है, इसका सेंटर बीच वाला जो हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा है कटोरे के समान रहेगा, यानी ये ऊपर का पर्वत भी उठा हुआ रहेगा, साइड का पर्वत भी उठा हुआ रहेगा, शुक्र वाला पर्वत भी उठा हुआ रहेगा और मंगल भी सही रहेगा, लेकिन सेंटर पार्ट जो है ये वाला हिस्सा दबा रहता है। ठीक है, हाँ, तो ऐसे लोगों को पेट से संबंधित समस्या रहती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि इनका, इनके अंदर लो कॉन्फिडेंस होता है, कॉन्फिडेंस की थोड़ी कमी रहती है और एनजाइटी बहुत ज्यादा होती है। ये ना किसी भी बात को लेकर बहुत गहराई तक सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं, मतलब इनके दिमाग में कोई थॉट फंस गया ना, वो निकलने का नाम नहीं लेता। शांति जी कैसा, क्या सही है? <laughs> एक जो दिमाग में आपके फंस गया तो वो निकलने का नाम नहीं लेता और उसी पे मंथन चलता है, लगातार एक ही बात सोचते रहना।
नहीं सर, मेरा हाथ ऐसे।
हाँ ठीक है, तो ये हो जाता है इनका। एक्चुअली क्या है ना, दो इनके हाथ का जो मंगल का मैदान होता है वो दब जाता है। मंगल का मैदान बेसिकली क्या है, मंगल का मैदान जो है वो हाथ का बेस है। जब हम मुट्ठी बांधते हैं इस तरह से फोल्ड करते हैं, तो सबसे पहला जो जोर सबसे ज्यादा लगता है ना वो बेस में लगता है, कोई किसी भी चीज को होल्ड करने के लिए वो जोर लगता है यहाँ पर। तो ये वाला पोर्शन जब दबा रहे तो इंसान ना किसी चीज को मतलब बुनियादी तौर पे पकड़ के रख नहीं पाता और उसको ऐसा लगता है कि चीजें उसके हाथ से निकलती जा रही हैं और इस वजह से वो एंजाइटी में रहता है। ठीक है, और इस वजह से वो एंजाइटी में हो जाता है। तो इस वजह से जिनका, जिनके हाथ में सेंटर पॉइंट दबा हुआ रहे वो लोग बहुत ओवर एंजाइटी वाले इंसान होता है। ओवर थिंकिंगनेस हमेशा इनके दिमाग में चलती रहती है। ठीक है, इसलिए ये लोग चिड़चिड़े होते हैं, किसी भी काम को करने बैठते हैं कंसंट्रेशन नहीं हो पाता, अ, कुछ काम कर रहे हैं किसी ने आके डिस्टर्ब कर दिया तो वैसे बहुत मुश्किल से एक ध्यान लगा था, ऊपर से इसने आके डिस्टर्ब कर दिया, और भी चिड़चिड़े हो जाते हैं।
इससे क्या करना था? इससे क्या करना था?
हाँ, इनको क्या करना चाहिए उपाय?
क्या रेमेडी? हाँ हाँ, उपाय चलिए।
देखिए, इनके लिए सबसे बेस्ट उपाय कि पेट एकदम साफ होना चाहिए, पूरा पेट एकदम क्लीन होना चाहिए, सुबह उठते एकदम साफ हो जाना चाहिए, उसको सबसे पहला टारगेट करना है। दूसरा कि आप सुबह उठकर अगर योगासन कर सकें, आसन, स्ट्रेचिंग, बॉडी का स्ट्रेचिंग, क्योंकि जब हम लोग बॉडी का स्ट्रेचिंग करते हैं तो जो भी कोई भी इमोशन जो हमारे बैक ऑफ द माइंड चल रहा होता है वो चलते चलते ना बॉडी के किसी भी पार्ट में जाकर वो स्टक हो जाता है, फंस जाता है। तो जब हम योगासन करते हैं, बॉडी को स्ट्रेच करते हैं, तो वो अंदर जो फंसी हुई जो एनर्जी है वो धीरे धीरे रिलीज होती है, तो आपके अंदर ना थॉट रुकेगा नहीं। योगा करने से या एक्सरसाइज करने से करने से स्ट्रेचिंग करने से जो भी आपके दिमाग के अंदर थॉट्स फंसे हुए वो रिलीज होते हैं।
आपके मन के अंदर स्थिरता आती है, आप एंजाइटी या ओवर थिंकिंग थिंकिंगनेस में नहीं फंस जाते, ठीक है। और तीसरा उपाय यह है कि पानी ठीक से पिया कीजिए। पानी पीने के दो नियम हैं। पहला, खाना खाने के तुरंत बाद कम से कम आधे घंटे तक कोई पानी नहीं पीना चाहिए और खाना खाते के साथ साथ पानी नहीं पीना चाहिए। खाने को खूब चबा के खाएं और कम से कम खाना खाने के आधे घंटे बाद पानी पिए। और पानी पीने का सबसे पहला तरीका है घूंट घूंट के पीना है। पहला सिप लिया, पूरा मुंह में पानी चलना चाहिए, फिर उसको निगलना है। हम लोग आज के डेट में क्या करते हैं, ग्लास उठाया या बॉटल उठाया, गट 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 करते हैं, ठीक है, सीधा गट गट करते हैं, तो वो जाके सीधा अग्नि, जो हमारा अग्नाशय है जहां पर खाना है वहां पर थ्रस्ट मारता है, जो एकदम ठंडा कर देता है पेट को, और पेट की जो नॉर्मल गति है वो स्लो हो जाती है, जठरा अग्नि स्लो हो जाती है। इसलिए पानी को हमेशा पहला जो चुस्की लिया उसको अच्छे से मुंह में घुमाओ, फिर अंदर निकलो। ये पानी पीने का दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट नियम। और कभी भी खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए, बैठकर पानी पीना चाहिए। अगर बैठने की जगह नहीं है तो टेक लो, कहीं भी कोई भी चीज ना पकड़ के या टेक करके फिर पिया करो, ठीक है। तो कोई भी बीमारी और एंजाइटी से रिलेटेड चीजें कभी नहीं होंगी, कभी नहीं, ठीक है।